दोस्तों, आज के हमारे इस video का टॉपिक है direction of current and electron. दोस्तों, यह video इलेक्ट्रिकल में काम कर रहे लोगों के लिए या फिर जो इलेक्ट्रिकल के इंटरव्यू देने जा रहे हैं उन सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, इस video के अंदर हम ये जानेंगे कि हम जैसे कोई भी उपकरण को चलाते हैं, जैसे हमारे पास में एक बल्ब है, तो इस बल्ब को चलाने के लिए मैं इसको इलेक्ट्रिकल की सप्लाई देता हूँ। सबसे पहले मैं ये चेक करता हूँ कि मेरा जो बल्ब है ये बल्ब AC सप्लाई चलने वाला है या फिर डीसी सप्लाई से। तो जैसे मैंने चेक किया ये AC सप्लाई से चलेगा, तो इसके अंदर मैंने एक फेज जोड़ दिया और एक न्यूट्रल जोड़ दिया और ये मेरा बल्ब ग्लो होने लग जाएगा। इसी तरीके से दोस्तों अगर डीसी का बल्ब है तो उसके अंदर मैं डीसी सप्लाई दूंगा, पर उसके अंदर डीसी के अंदर होता है हमारा एक प्लस होता है और एक नेगेटिव होता है, मतलब हमारा प्लस माइनस होता है। लेकिन दोस्तों इस video के अंदर हम इस चीज़ को जानेंगे कि जब हमने इसके अंदर फेज और न्यूट्रल दिया तो हमारा जो current है उस current की direction क्या होगी, current हमारा किस direction में बह रहा होगा, AC के अंदर और डीसी के अंदर। तो दोस्तों काफ़ी सिंपल सा इसका आंसर है, तो ये video काफ़ी छोटा होने वाला है। तो दोस्तों सबसे पहले हम डीसी सिस्टम की बात कर लेते हैं। अगर हमारा Circuit डीसी सप्लाई से चल रहा है तो हमारे current की direction क्या होगी। तो दोस्तों डीसी के अंदर मैंने जैसे अभी आपको बताया कि हमारा बल्ब है, इस बल्ब के अंदर मैंने प्लस और एक माइनस दिया, ठीक है, इस तरीके से जोड़ रखा है। पर दोस्तों अब हम इसको थोड़ा एक अलग तरीके से बना लेते हैं। ये है मेरे पास एक लोड, ये आप कुछ भी मान सकते हैं, बल्ब भी मान सकते हैं, और इसको मैंने जोड़ दिया एक बैटरी के साथ में, ठीक है, बैटरी या फिर सेल के साथ में जोड़ दिया। तो अब ये जो बैटरी का ये सिरा है ये हमारा प्लस है और ये दूसरा सिरा है ये हमारा नेगेटिव है। तो सेम यही चीज़ है, मैंने इधर इसके प्लस जोड़ दिया और इधर इसके माइनस जोड़ दिया। अब दोस्तों इसके अंदर हम दो चीज़ जानेंगे कि हमारा जो electron है उस electron की क्या दिशा है, electron किस दिशा में मूव कर रहा है, प्लस से माइनस पर कर रहा है या माइनस से प्लस कर रहा है, और हमारा current किस दिशा में कर रहा है। दोस्तों इसके पहले आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि हमारा electron क्या होता है। तो दोस्तों देखो काफ़ी सिंपल सी चीज़ है, जैसे मैंने ये वायर लगाया ना, इतना बड़ा, ये इतना सारा वायर लगाया, तो ये जो वायर है इस वायर को मैंने यहाँ पे बना दिया। अब दोस्तों ये जो वायर है इस वायर के अंदर कई सारे छोटे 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 electron होते हैं। आखिर क्या होता है दोस्तों आपको ये समझ लेना चाहिए, ये काफ़ी छोटी चीज़ है पर आपको लोगों के सामने काफ़ी अच्छा इंप्रेशन बनाएगी। दोस्तों क्या होता है, कोई भी चीज़ हो, चाहे मेरा पेन हो, चाहे मेरा कोई वायर हो या फिर मेरा कोई बल्ब हो, यानी दुनिया के अंदर जितनी भी चीज़ है, चाहे वो हवा भी है, तो वो सभी के सभी हमारे छोटे छोटे टुकड़ों से मिलकर ही बनी है, ठीक है। तो जो छोटे छोटे टुकड़े हैं वो टुकड़ा जो सबसे छोटा जो टुकड़ा है उसको बोलते हैं हम एटम, ठीक है, सबसे छोटे टुकड़े को हम एटम बोलते हैं। और वो हमारा जो सबसे छोटा एटम होता है उस एटम के अंदर हमारी तीन चीजें होती है, एक होता है हमारा प्रोटॉन, एक होता है हमारा न्यूट्रॉन और एक होता है हमारा electron. ये सब आपने स्कूलों में पढ़ा है, पर अभी हम इसके ऊपर बात नहीं कर रहे, अभी हम सिर्फ electron की बात कर रहे हैं। तो दोस्तों हमारा जो एटम होता है इस एटम के अंदर हमारा प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होता है, और जो electron होता है वो electron इसके आजू बाजू चक्कर लगा रहा होता है। अभी जैसे कोई सी भी चीज़ है, जैसे हमारा कोई वायर है तो उस वायर के अंदर कई सारे electron हैं, इस वायर को मैंने कोई से भी voltage नहीं दे रखे, फिर भी दोस्तों इसके अंदर के जो एटम है और उसके अंदर के जो electron है वो electron मूव कर रहे होते हैं। हमको दिख रहा है कि वायर बिल्कुल स्थिर पड़ा हुआ है, पर जो उसके जो electron है वो electron घूम रहे हैं उसके आजू बाजू, जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है उसके आजू बाजू घूम रहे होते हैं। तो दोस्तों अब हम इसको समझ लेते हैं कि आखिर electron और current की दिशा कैसे होती है। तो दोस्तों जैसे मैंने ये बना दिया, कोई भी हमारा एक वायर है, इस वायर के अंदर हमारे कई सारे एटम है, ठीक है। अब दोस्तों इधर से मैंने इसके voltage दिया, voltage का मतलब मैंने प्रेशर दिया, ठीक है। तो दोस्तों जब तक मैंने इसको voltage नहीं जोड़ रखा था तब तक जैसे मैंने आपको बताया कि हमारा जो electron है वो electron हमारे एटम के चारों ओर, मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के चारों ओर हमारे चक्कर लगा रहे होते हैं। तो अभी हमारे जो electron है वो electron को इधर जा रहा है, कोई इधर जा रहा है, मतलब इसके आजू बाजू घूम रहे हैं।
पर दोस्तों जैसे ही हमने इसमें voltage का प्रेशर दिया ना, तो हमारे जो electron है वो electron एक दिशा में चलने लग जाता है। जैसे इस केस की बात करें तो इस लैंप को मैंने सेल के साथ जोड़ा तो हमारे जो electron है वो हमारे electron एक ही जगह पे बार बार घूम रहे थे, तो अब जो electron है वो electron कंटिन्यूसली इस दिशा में बहने लग जाएंगे। मतलब हमको ये पता होना चाहिए हमारा जो electron है वो electron हमेशा नेगेटिव चार्ज से लेके पॉजिटिव चार्ज की तरफ जाने लग जाते हैं। तो अभी हमारा ये जो था ये सेल का नेगेटिव चार्ज था, तो जैसे ही हमने इसके अंदर voltage का प्रेशर लगाया तो हमारे जो electron है वो हमारे electron नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ जाने लग गए। तो मैं यहाँ लिख देता हूँ डीसी सिस्टम के अंदर हमारा जो electron होता है उस electron की दिशा कैसे होती है, तो electron की दिशा होती है हमारा यह है प्लस voltage और यह है मेरा माइनस वी और यह है हमारा तार। तो हमारा जो electron की दिशा होगी वो होगी हमारा नेगेटिव टू पॉजिटिव, इस तरीके से हमारा electron बहेगा। और हम current की बात करें तो दोस्तों हमारा जो current होता है वो जो current होता है वो current हमारा अपोजिट direction में, मतलब उसके उल्टे direction में घूमता है हमारे electron के। आप इस तरीके से भी समझ सकते हैं, जिस तरफ हमने प्लस सप्लाई दी, जिस तरफ हमने प्लस जोड़ा, उस तरफ से हमारा current को हम भेज रहे हैं, ठीक है। तो हमारा जो current होता है वो current प्लस वी और माइनस वी, तो ये वायर है तो हमारा जो current है वो प्लस वी से माइनस वी की तरफ जाता है, तो ये हमेशा electron का उल्टा होता है। पर दोस्तों ये तो हमने बात कर ली डीसी सिस्टम के अंदर, डीसी Circuit के अंदर। पर अगर हम AC Circuit की बात करें तो AC के अंदर क्या होता है, AC के अंदर तो हमारा प्लस और माइनस नहीं होता है, AC के अंदर हमारा फेस और न्यूट्रल होता है। तो दोस्तों देखिए काफी सिंपल सी चीज है AC सिस्टम के अंदर। AC सिस्टम के अंदर जैसे मैंने आपको बताया एक होता है फेस और एक होता है न्यूट्रल। तो दोस्तों न्यूट्रल तो कुछ नहीं है, न्यूट्रल को तो आप ऐसे समझ सकते हो कि हमारी जमीन है, अर्थ है न्यूट्रल, ठीक है। न्यूट्रल कुछ भी नहीं है, न्यूट्रल बिल्कुल जीरो है, खाली है। ये जो हमारा फेस वायर एक बच गया, इस फेस वायर के अंदर ही दोस्तों हमारा डीसी का जो पॉजिटिव होता है वो भी होता है और डीसी का नेगेटिव भी होता है। कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ। हमारा जो फेस वायर होता है उस फेस के अंदर हमारी फ्रीक्वेंसी होती है, हमारे जो voltage होते हैं वो voltage और फ्रीक्वेंसी के साथ में चल रहे होते हैं। आपने देखी है जो साइकिल होती है इस तरीके की साइकिल होती है। तो इस साइकिल का मतलब क्या होता है, इस साइकिल का मतलब ये है कि हमारे जो फेस वायर के अंदर जो voltage है वो voltage हमारे कुछ समय के लिए प्लस में जाएंगे और कुछ समय के लिए माइनस में जाएंगे। जैसे हमको पता है ना हमारे घर के अंदर 220 voltage आते हैं, 220 voltage की सप्लाई आती है, तो हमारे जो 220 voltage सप्लाई है ना वो कुछ समय के लिए प्लस 220 आती है और कुछ समय के लिए माइनस 220 आती है। इस तरीके के हमारे voltage चलते हैं। कैसे होता है दोस्तों, तो ये जो वेवफॉर्म होती है इस वेवफॉर्म में जो ऊपर की जो साइड होती है वो हमारे प्लस की साइड होती है। तो जब भी हमारा voltage इस ऊपर वाली साइकिल से निकल रहा है तब तक हमारा voltage प्लस के अंदर होगा, तो ये प्लस 220, और जब नीचे वाली साइकिल में आ गया तो ये माइनस 220 हो गया। और अगर हमारी 50 हर्ट्ज साइकिल है तो हमारे एक सेकंड के अंदर इस तरीके की साइकिल 50 बार हो रही है। तो दोस्तों अभी हम हमारे पॉइंट के ऊपर आ जाता है कि हमारा जो AC सिस्टम होता है उसके अंदर हमारे electron और current की दिशा क्या रहती है। तो दोस्तों जैसा मैंने आपको बताया कि हमारा जो AC होता है उस AC के अंदर हमारा जो फेस वायर है उस फेस वायर के अंदर हमारा पॉजिटिव है और नेगेटिव है। तो अगर मैं इसके अंदर electron की दिशा बताऊं तो हमारा जैसे ये फेस है और ये न्यूट्रल है, ठीक है, इस तरीके का हमारा एक कंडक्टर है। तो इस कंडक्टर के अंदर हमारे जो electron की दिशा है वो electron की दिशा कुछ समय के लिए इस direction में रहेगी और कुछ समय के लिए इस direction में रहेगी, मतलब एक सेकंड के अंदर 50 बार ये चेंज हो रही होगी।
इसी तरह दोस्तों हमारा जो current की दिशा है वो current की दिशा भी हमारे एक सेकंड में 50 बार चेंज हो रहेगी। मतलब जब हमारा प्लस दो सौ बीस voltage सिस्टम के अंदर आ रहा है तब हमारा current फेज से न्यूट्रल की तरफ जा रहा होगा। पर जब हम माइनस की बात करें तो माइनस के अंदर दोस्तों हमारा जो current है वो current की दिशा हमारे न्यूट्रल से फेज की तरफ आ रही होगी। मतलब जैसे ही हमारा AC Circuit है तो इस AC Circuit के अंदर हमारा जो current की दिशा है वो current कुछ समय के लिए इस direction में बहेगा, कुछ समय के लिए इस direction में बहेगा। तो जो current है वो current बार बार ऐसे ऐसे बहता रहेगा और हमारा जो electron है वो electron भी ऐसे ऐसे मूव करता रहेगा। तो अब आपको क्लियर हो गया कि DC Circuit के अंदर क्या होता है और AC Circuit के अंदर क्या होता है। DC Circuit के अंदर हमारा जो electron होता है, electron हमारा नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ मूव कर रहा होता है, पर हमारा जो current है वो current हमारा पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ मूव कर रहा होता है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज के इस video के माध्यम से आपको कुछ बेहतर जानकारी मिली होगी। दोस्तों आपको यह video कैसा लगा इस video को लाइक करके जरूर बताएं। अगर आपका कोई भी सवाल इस video के प्रति या फिर इलेक्ट्रिकल से जुड़ा है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इलेक्ट्रिकल की वीडियोस अगर आप हिंदी में देखना पसंद करते हैं आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।